हाई फ्रेंड विल्कम अगें इन सिबिल साइट नॉलेच आज मैं आप सब को बताने जा रहा हूं कि मिनिमुम साइज ओफ ट्वालेट मिनिमुम एसपेस रिक्वाइड फर ट्वालेट के लिए कितना कम से कम जगा होना चाहिए अगर आप घर बना रहे हैं तो आपको नॉलेच यह होना चाहिए कि ट्वालेट के लिए कितना एसपेस की जरूरत है उसका लेंद कितना होगा और विर्थ कितना होगा यह आपको जनकारी होना चाहिए तो फ्रेंड्स अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो लाइट तक देखिए मैं इसके बारे में पूरा डिटेल बताने जा रहा हूँ अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं हमेशा सिविल से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ ओके फ्रेंड च neutrख До चलिए पहला हम अगर साइज अगर आपको बताने जाना है ट्यूलिट का साइज कितना आप रख रहे हैं रूम का तीन इंच और यह आपका छे फीट एक ट्वालेट के साइज होना चाहिए यह कैसे हुआ यह भी इसके बारे में जाना लेजिए जब आप ट्वालेट बना रहे हैं तो इंडियन सीट जब मार्केट से पर्चिस करेंगे इंडियन सीट तो उसका मिनिमूम डाइमेंशन होता है आपका यह देखिए इंडियन सीट है ओके इसका मिनिमूम डाइमेंशन होता है 400 mm और यह लेंद इसका होता है 510 mm यह मिनिमूम साइज के अबलेबल मार्केट में अबलेबल है आप इसको यह सेट करना है ओके जब टॉलेट बनाएंगे जब इंडियन सीट जब सेट होगा बात्रूम में यह मालेजी इंडियन सीट है ओके यह बैक साइट अगर मालेजी बैक साइट यह वाल है यह वाल है यह भी अपका वाल है यह क्या है अपका वाल यह जब सिश्टन फ्लस्ट करने के लिए जब सिश्टन करेंगे तो मिनिमूम 250 mm बैक साइड में यह इंडियन स होना चाहिए जिदर आप नल रखे राइट हैंड साइड में अगर नल अगर वाटर फ्लस करने के लिए वास करने के लिए नल जब रखेंगे तो वहां आपको लगभग ती इस से से 300 mm यह डिस्टेंस होना चाहिए और यह फ्रॉंट साइड यह फ्रॉंट जैसे इंडियन सीट से फ्रॉंट यह भी आपको 300 mm फ्रॉंट में होना चाहिए और यह जो साइड है वाल यह भी वाल है यह क्या है आपका वाल वाल से यह दोरी भी 250 होना चाहिए ओके अब यह देख है है उसके बाजू अगर आप क्या करते हैं इसमें दर्वाजा आपको फीट करना थो अगर दर्वाजा का ओप्निंग आगा रखते हैं मालेज लेंथ किस्क्लिल टो आपका कितना हो जागा आपका लेंथ यह है टू फुप्टि प्लेस पॉइंट में मैं बता रहे हो थीम सब trage 10 मैं इazione 510 में होना चाहिए यदि पॉइंट 510 मिन चेंज करती है प्लेसे में 3 अब अंदर खोलते हैं तो यह साह सो फ्लेस कीजिए 750 में ओके यह टूटल अगर आप प्लस करते हैं इसका 1.18 मीटर ओके फ्रेंट्स विर्थ की यह लेंद हो गए विर्थ विर्थ भी जोड़ दी ही 0.250 प्लस में आपका यह 400 प्लस आपका 300 एमें में यह डिस्टेंस यह हो गए आपका वन मीटर तो इसका साइज क्या होना चाहिए मैं आपको यह बता दिया यह आपका साइज इसका तीन फिट तीन इंच इंटू छे फिट यह मीनिमूम साइज आपको बातरूम के लिए चाहिए ही चाहिए दूसरा कंडिशन अगर आप चाहते हैं कि इसमें वास बेसिन इसी बातरूम में वास बेसिन रखे तो वास बेसिन का जो साइज आता है लगवक 16 इंच के आसपस आ तो अब अगर चाहते हैं कि हम वास बेसिन भी रखें तो वास बेसिन रखना चाहते हैं तो इसका साइज बढ़ा दीजिए यानि लगभग चार फिट इंटु छे फिट का आपको बात्रूम रखना पड़ेगा साइज दूसरा साइज इंक्लूडिंग इसमें का करना है इंक् आप टॉलेट विद्वडवेसिन के रखना चाहते हैं तो 6 फिट, 3 फिट, 3 इंच का यह डाइमेंसन होना चाहिए उक्के इसमें भी बैसिन लग सकता है लेकिन इसका वेड़ा दीजिए अगर बैसिन लगाना चाहते है तो 6 फिट, 4 फिट का, 6 into 4 फिट का आपको क्या करना है एस्पेस बनाना है ओके तीसरा यह दूसरा पॉइंट हुआ एक डाइमेंशन यह हो गया तीसरा नंबर अगर आप चाहते हैं कि ट्वाइलेट कंबाइन बना है ट्वाइलेट प्लस में बात लैट बात दोनों बना है इसके बात के लिए इसको 4 फित होना चाहिए और यह भी लगवग चार फित इसके लिए आपका डाइमेंशन टोटल हो जागा 8 फित लेंथ हो जाएगा 8 feet का length हो जाएगा और यह आपका 4 feet ही रहेगा तो अब इसका size क्या हो जाएगा 8 feet into 4 feet का आपका size हो जाएगा ओक्या friends तो चलिए इस वीडियो के माधियम से मैं आपको बता दिया कि minimum size of toilet कितना रख सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए, share कीजिए and comments भी कीजिए कि आपको वीडियो कैसा लगा friends और हमेशा मैं civil से related वीडियो अपलोड करता हूँ तो friends इस वीडियो को share जरू करें